अब दिल्ली के अंदर अगर ये ऑक्यूपाइड हो रहा है तो सबसे बड़ी जो इसके अंदर बात है, यूके प्राइम मिनिस्टर rishi sunak में भी वो pakistan india विज़िट कर रहे हैं और उसकी जो दो तीन पॉइंट ऑफ व्यूज़ आए हैं मीडिया के ऊपर वो ये हैं कि वो अपनी नेशन को, अपनी कंट्री को, अपने रिलीजियस को बड़ी आसानी से दुनिया में प्रमोट कर रहा है।
हाँ जी,
आ सकते हैं। अभी फ़िलहाल तो फ्रांस में भी बैन लग गया इस पे हिजाब पर, और मुसलमानों पे जो मुस्लिम्स हैं उन पे काफ़ी सैंक्शन लग रहे हैं। सर ये इसी वजह से हो रहा है कि वो लोग यही वो लोग यही समझते हैं कि Islam is a terrorist religion.
एक ऐसा इमेज इंडियन नेशन का दुनिया के सामने दे रहा है कि हम एक मेहनती, पढ़ी लिखी और बिजनेसमैन कौम है। अगर हम दुनिया में बड़ी ताकतों के साथ मिलकर चलते हैं तो हम दुनिया की 80% से 70% ह्यूमन रिसोर्सेज को कंप्लीट कर सकते हैं। एक्चुअल पर्पस ही ये है उस बंदे का।
उसामा बिन लादेन कोई मुलव्वस नहीं था। ये सारी जी बुश बुश एडमिनिस्ट्रेशन जो है, जो गैंग थी अमेरिका की न्यूयॉर्क की, यही मुलव्वस थी ताकि अफ़गानिस्तान और इराक के तेल पे और उनके असासों पे कब्ज़ा कर सके।
सही
और pakistan के पास आठ अरब डॉलर, तो हमारा दुश्मन हमसे टेन थाउजेंड टाइम गुना स्ट्रांग है इकोनॉमिकली।
तरफ। अब मुझे एक जनरल बात बताएं, दुनिया के अंदर सबसे दूसरा बड़ा मज़हब, तेज़ी से फैलने वाला मज़हब भी इस्लाम है, और हम भी इस चीज़ को लेके अनसिक्योर हैं कि भाई दुनिया साजिश कर रही है।
इस्लाम है जी। और सर इसीलिए तो ये डरते हैं ना, क्योंकि मज़हब फेंकने जो फैलने वाला दुनिया में ये इस्लाम है।
टॉपिक पे वापस आता हूँ, India in the top of Asia. China ने अगर इनकार किया तो चाइना के ना जाने से जी समिट रुक तो नहीं गया, रशिया के ना आने से कोई फ़र्क तो नहीं पड़ा।
हाँ, कोई फ़र्क तो नहीं पड़ता। बिल्कुल सही बात।
जी समिट होगा, कंप्लीट होगा और वो बेनिफिट्स अवेल करेंगे। हम यहाँ पर तो एक छोटे छोटे से इवेंट नहीं करवा सके, यहाँ तक कि हम pakistan के अंदर एशिया कप नहीं करवा सके।
सर हमें पहले मसला कश्मीर जो है वो हल करना चाहिए, उसके बाद हमें हिंदुस्तान से बात करनी चाहिए। जितने तक मसला कश्मीर हल ना हो हम india के साथ कोई बात।
ज़रा बेहतर होंगे कि आपने जो पड़ोसियों के साथ, आप मुझे बताएं चाइना के अलावा हमारे कौन से पड़ोसी के साथ हालात बेहतर हैं?
अफ़गानिस्तान के साथ बड़े बेहतर हालात हैं, ईरान के साथ बेहतर बरादराना बरादराना हालात हैं।
बेहतर हैं, बेहतर हालात हैं, बेहतर हैं हालात।
सर हालात बेहतर ही हैं तो रोज़ उनके फॉरेन मिनिस्टर आ रहे हैं और हमारे।
बात करने का पर्पस ये है कि अ, हमारे पड़ोसी मुल्क के अंदर g20 summit हो रहा है इस टाइम। जिस समिट के बारे में आपको थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन तो होगी, उस समिट के बाद मेन टॉपिक के बाद बाद में करते हैं, पहले तो बताइएगा कि फ़ायदे क्या होंगे आने वाले टाइम के अंदर हिंदुस्तान को, हिंदुस्तान की इमेज का क्या होगा आने वाले टाइम के अंदर, कितना प्रमोट कर रहे हैं वो अपने नेशन को और इससे क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं।
फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बताता चलूँ कि g20 summit first time india के अंदर हो रहा है।
जी
इससे पहले तो यूरोपीय यूनियंस और उस डिफरेंट कंट्रीज़ में होता रहा है, बट राइट नाउ india की एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है इस समिट को अपनी कंट्री में हेल्ड कराना और दिल्ली को इसके लिए ऑक्यूपाई करना।
बिल्कुल, हाँ जी,
अब दिल्ली के अंदर अगर ये ऑक्यूपाइड हो रहा है तो सबसे बड़ी जो इसके अंदर बात है, यूके प्राइम मिनिस्टर rishi sunak में भी वो pakistan india विज़िट कर रहे हैं और उसकी जो दो तीन पॉइंट ऑफ व्यूज़ आए हैं मीडिया के ऊपर वो ये हैं कि वो अपनी नेशन को, अपनी कंट्री को, अपने रिलीजियस को बड़ी आसानी से दुनिया में प्रमोट कर रहा है और वो प्रमोट कर रहा है और एक ऐसा इमेज इंडियन नेशन का दुनिया के सामने दे रहा है कि हम एक मेहनती, पढ़ी लिखी और बिजनेसमैन कौम है।
हाँ जी, बिल्कुल ज़बरदस्त, ऐसे ही है।
अगर हम दुनिया में बड़ी ताकतों के साथ मिलकर चलते हैं तो हम दुनिया की 80 परसेंट से 70 परसेंट ह्यूमन रिसोर्सेज को कंप्लीट कर सकते हैं। एक्चुअल पर्पस ही ये है उस बंदे का।
अच्छा,
अगर आप इस चीज़ को उठा के देखते हैं तो दुनिया के अंदर जितने बड़े इस टाइम आईटी सेक्टर के अंदर डिपार्टमेंट्स हैं, like Microsoft, Google and Twitter, उनके चेयरपर्सन्स, उनके जो बड़े बड़े बानीज हैं, सीईओज हैं, वो इंडियंस पाए गए हैं।
इंडियंस हैं, एग्जैक्टली।
अब एट द अदर एंड अगर हम देखते हैं तो एज अ pakistani मैं इस चीज़ को बहुत ज़्यादा फील करता हूँ कि लंदन के मेयर जो सादिक खान है, शायद pakistani है, एज अ pakistani वो pakistan को किसी जगह पे प्रमोट करने में नज़र नहीं आए।
जी जी जी, नज़र नहीं आते।
दूसरी बात ये, हम अपने लीडर्स को यहाँ पे देखें तो हमारे लीडर्स की क्वालिफिकेशंस और हमारे लीडर की जो बातें हैं वो सिर्फ हमारे जलसों तक हैं।
एग्जैक्टली।
Like आप देखें कि इमरान खान ने सादिक खान के अगेंस्ट जमाइमा गोल्डस्मिथ के भाई को सपोर्ट किया। He is a Jewish, Jewish को सपोर्ट कर रहा है एक मुसलमान लीडर, और हम उसे यहाँ पे एक इतना बड़ा लीडर मानते हैं कि जिसकी कोई अहमियत का अंदाज़ा ही नहीं कर सकते कि वो भगवान है यहाँ के पाकिस्तानियों के लिए, उसे पूछते हैं लोग।
सही हो गया, सही हो गया।
और
यहाँ पर जो सॉरी कट कर रहा हूँ आपको, क्या लगता है कि आपको अभी उन्होंने सिर्फ और सिर्फ इस समिट के लिए इकतालीस सौ करोड़ रुपए लगा दिए हैं और आप देख सकते हैं दिल्ली को इतना डेकोरेट किया गया है, इतना प्रेजेंटेबल दिखाया गया है कि दुनिया को कि उन्होंने अपनी उसके अंदर कोई नई चीज़ नहीं, कोई इंग्लिश चीज़ें तो दी नहीं, उन्होंने अपनी पुरानी तारीख दीवारों के अंदर, उन्होंने अपनी हर चीज़ के अंदर खाने भी इवन के सारे के सारे इंडियन खाने, कोई विलाती खाना नहीं। उन्होंने बताया कि भाई ये हमारा कल्चर है, इधर आए हो आप, हमारे मुताबिक ज़िंदगी गुजारो, हमारे आप तीन दिन रहेंगे, चार दिन रहेंगे, हमारे मुताबिक आपने चलना। अब मुझे बताएं कि हमने क्या किया अपने कल्चर को, अपने मुल्क को प्रमोट करने के लिए। कोई भी प्लेटफॉर्म के अंदर आप मुझे बताएं, आज तक अगर पाँच साल के इस पीरियड के अंदर आप मुझे बता दें किसी प्राइम मिनिस्टर ने विजिट किया हो pakistan का।
मैं आपको बताता चलूँ कि इस कल्चर को प्रमोट करने की बुनियाद फीफा वर्ल्ड कप से चली। फीफा वर्ल्ड कप कतर के अंदर कतर ने अपने कल्चर को प्रमोट किया। यस, कुरान पाक की तिलावत से उसने वर्ल्ड कप का इफ्तिताह कराया।
एग्जैक्टली,
पूरी दुनिया की ताकतें पीटते रह गईं, देखती रह गईं कि ये क्या हो रहा है।
देखते रहे। हाँ जी,
बट राइट नाउ उस कल्चर को अगर india ने अडॉप्ट किया, बड़ी अच्छी बात है, हर मुल्क को अपने कल्चर को प्रमोट करना चाहिए। बट राइट नाउ आपने क्वेश्चन के अंदर कहा कि उसने इकतालीस सौ करोड़ रुपया दिल्ली के अंदर लगाया।
हाँ जी,
It's a peanut in a camel mouth.
अच्छा,
Yes, अगर आप india के इस टाइम डॉलर रिजर्व देखें तो वो 600 अरब डॉलर हैं।
छः सौ बिलियन डॉलर,
यस, और pakistan के पास आठ अरब डॉलर।
आठ अरब है।
तो हमारा दुश्मन हमसे टेन थाउजेंड टाइम गुना स्ट्रांग है इकनॉमिकली। अगर इकनॉमिकली हम अपने प्रोजेक्ट्स को देखें जो हमारे मुल्क के अंदर कंप्लीट होते हैं और हमारा मुल्क तरक्की करता है, तो उसमें सबसे बड़ा प्रोजेक्ट सी पैक था, जिसे पिछले चार सालों के अंदर खड्डे लाइन लगा दिया गया, सी पैक कंप्लीट नहीं हो सका। उसके अगेंस्ट इस टाइम बहुत से गल्फ़ कंट्रीज़ भी हैं, बहुत सी दुनिया की दूसरी पावर्स भी हैं, बट राइट now मेरी अपने हुक्मरानों से और अपने आला अहदेदारों से रिक्वेस्ट है कि pakistan की इकनॉमिकल क्राइसिस से निकलने के लिए उन प्रोजेक्ट्स को जो दुनिया ने हम पे बेट किए हुए हैं उन्हें कंप्लीट किया जाए। चंद्रयान पे तो बड़ी दूर की बात है, चंद्रयान एक साइकोलॉजिकल अचीवमेंट है उनके लिए, उसके लिए बहुत से दूसरे रास्ते हैं। आईटी डिपार्टमेंट के अंदर उनकी आईटी प्रमोट होगी, पूरी दुनिया उनकी आईटी परचेज़ करेगा, वो एक उन्होंने नया रास्ता खोल लिया अपने लिए। बट राइट नाउ हम हमें अब as a nation, as a कौम बहुत ज़्यादा स्ट्रगल, मेहनत की ज़रूरत है कि हम
बिलियन ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट आई है, जब पता लगा कि चंद्रयान भाई लैंड कर गया।
लैंड कर गया।
अब मुझे बताएं कि pakistani अवाम कहते हैं क्या फ़ायदा, क्या फ़ायदा क्या चंद्रयान चांद पर जाने का, पहले ज़मीन को तो ठीक करो। उनको पता ही नहीं है स्ट्रेटजी क्या है, अगले बंदे की थिंकिंग क्या है। वो आने वाले सौ सालों की सोच रहा है, हम तो यहाँ पर अगले पल की रोटी की सोच रहे हैं कि निवाला मिल जाए, आज का गुजारा हो जाए। हम तो ये सोचे तो अपना ये हाल कर बैठे हैं, वो आने वाले सौ साल दो सौ साल को प्लान कर रहा है।
सर बेसिकली सबसे बड़ी जो india के अंदर इस अचीवमेंट की वजह है वो है स्टेबिलिटी।
हाँ जी,
modi गवर्नमेंट टेन ईयर से काम कर रही है और वो वाली अगर दोबारा आ भी जाती है तो नो इशू, नहीं भी आती नो इशू, लेकिन जो उनकी लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ हैं उनकी आने वाली पिछली गवर्नमेंट्स या आने वाली नई गवर्नमेंट चेंज नहीं करती।
अभी वो आगे भी आने वाली है।
आप देखें अटल बिहारी वाजपेयी, मनमोहन सिंह के जाने के बाद आज तक किसी ने modi के मुंह से उन दोनों के नाम सुने हों।
हाँ जी,
हमारी कौम क्या करती है, इमरान खान उतर गया, नवाज शरीफ ने ये कर दिया, नवाज शरीफ उतर गया, इमरान खान ने ये कर दिया। हम अब से अब तक उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके अपने पिछलों को रो रहे हैं, हम अपने अगले के बारे में सोचते नहीं हैं।
हाँ जी, ज़बरदस्त।
आप मुझे बताएं कि ट्रंप के बाद जो बाइडन आया, जो बाइडन ने कभी ट्रंप का जिक्र किया?
नहीं किया,
ट्रंप से पहले जॉर्ज डब्ल्यू बुश था या बराक हुसैन ओबामा था, उनका जिक्र किसी ने किया?
नहीं किया।
उनकी उन्होंने जो पॉलिसीज़ बनाई बराक हुसैन ओबामा ने या बुश ने, उस पॉलिसीज़ को वो अफगानिस्तान वॉर के अंदर कंटिन्यू लेके चले। उन्होंने अपनी जनरल पॉलिसी को चेंज नहीं किया। यहाँ पर एक तख्ती लगी होती है छोटे से अंडरपास की, और वो अगला बंदा जो आता है उसके दौर में कंप्लीट हो जाता है, वो तख्ती उतार के अपनी तख्ती लगा के अपना नाम बना लेता है। What the hell is going on in pakistan? हम एक कौम हैं, एज अ कौम हम बटे हुए हैं इसके अंदर।
क्या कौम है हम?
नो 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 नो, हम पार्टीज़ के छोटे छोटे जत्थे हैं। कोई पी एम एल एन से बिलोंग करता है, कोई बिलोंग करता है पी टी आई से, कोई करता है पीपल्स पार्टी से, कोई करता है जी एम क्यू एम से। हम कौम नहीं हैं। कौम
आप मुझे एक बात बताएं, जब से narendra modi सर आए हैं अपने मुल्क का नक्शा ही चेंज कर दिया। उन्होंने कुछ दिया ना दिया हो, बहुत कुछ दिया, लेकिन बात करने का पर्पस है कि नेशनलिज्म जरूर दिया अपने अवाम को।
सर नेशनलिज्म एक लीडर ही दे सकता है।
हाँ जी,
आप pakistan में किसको लीडर मानते हैं?
pakistan में लीडर था भुट्टो, pakistan में लीडर थे लियाकत अली खान, pakistan में लीडर थे कायदे आज़म Mohammad Ali Jinnah.
बिल्कुल
They are the leaders. ये जो लोग हैं ये एक सियासी पार्टी के छोटे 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 कायदीन हैं, ये लीडर्स नहीं हैं। अगर आप कहें कि मरियम लीडर है, she is not a leader.
नो डाउट,
अगर आप कहें कि हमजा लीडर है, she is not a leader.
बिल्कुल सही,
अगर कोई कहे इमरान खान लीडर है तो इमरान खान भी लीडर नहीं है। उसने एक ऐसी बदतमीज़ कौम पैदा कर दी है जो आने वाले बीस सालों तक ठीक नहीं हो सकती।
बिल्कुल सही हो गया। तो आप यहाँ पर इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी को देखते हुए ये बयान दे रहे हैं, तो यहाँ पर इमरान खान साहब की इतनी पॉपुलैरिटी हो गई है कि लोग उसे अपना मतलब कि सब कुछ मानने लगे हैं और अंधा बिलीव
यस यस, अंधा बिलीव नहीं, it's a fifth generation war. Fifth generation war के अंदर आप एक झूठ को इतनी बार इतनी बार इतनी बार बयान करते हैं कि वो सच समझा जाता है, और इमरान खान इस पॉलिसी पे अमल करता है। इस सोशल मीडिया वॉर। आप सोशल मीडिया के अंदर किसी चीज़ को इंजेक्ट करते हैं, उसकी बूस्टिंग करवाते हैं, उस बूस्टिंग को आप एक डिफरेंट क्राइटेरिया के अंदर सॉर्ट आउट करते हैं कि इसके अंदर जाके वो फिट हो। जब बार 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 आप इस ऐड को देखेंगे ना कि ये सामने चौधरी आइस बार है, चौधरी आइस बार है, आप इस आइसक्रीम को खाएंगे।
खाएंगे, एग्जैक्टली खाएंगे,
They are the war, fifth generation war. उनके पीछे कौन से लोगों के मफादात हैं, कौन से नहीं मफादात, वो एक अलग चीज़ें हैं। But right now India on the top in Asia.
बिल्कुल सही, बिल्कुल टॉपिक पे वापस आते हैं।
Topic पे वापस आता हूँ, India in the top of Asia. China ने अगर इनकार किया तो चाइना के ना जाने से जी समिट रुक तो नहीं गया, रशिया के ना आने से कोई फ़र्क तो नहीं पड़ा।
हाँ, कोई फर्क तो नहीं पड़ा, बिल्कुल सही बात,
जी समिट होगा, कंप्लीट होगा और वो बेनिफिट्स अवेल करेंगे। हम यहाँ पर तो एक छोटे छोटे से इवेंट नहीं करवा सके, यहाँ तक कि हम pakistan के अंदर एशिया कप नहीं करवा सके। हम कहाँ से लीडर्स हैं?
हाय बिल्कुल सही होगा। बहुत शुक्रिया यार, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छी कन्वर्सेशन हुई हमारी। और गाइस जब एक इंफॉर्मेशन जिसके पास हो, एक पढ़े लिखे बंदे से बात करो तो मज़ा आता है, फैक्ट्स पे बात होती है, तो भाई के साथ फैक्ट्स पे बात हुई है, बहुत ज़बरदस्त यार, वेरी नाइस टू टॉक विद।
वालेकुम अस्सलाम।
कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक।
नाम आपका?
जी मेरा नाम सैयद ताहिर अली।
अच्छा, क्या करते हैं आप?
सर फ़िलहाल मैं फ़ारिग हूँ।
बि- बिल्कुल फ्री हैं, सही हो गया। इसी के साथ साथ बताता चलूं कि हिंदुस्तान के अंदर g20 का समिट हो रहा है और जिस g20 का समिट का मतलब ये है कि बड़ी ग्रैंड कंट्रीज, बड़ी मुल्कों के जितने भी बड़े मुल्क हैं उनके प्राइम मिनिस्टर्स इस टाइम हिंदुस्तान के अंदर मौजूद हैं। तो इसके साथ साथ rishi sunak का फर्स्ट विजिट है india. rishi sunak का बताता चलूँ, यूके का प्राइम मिनिस्टर है, यूके का प्राइम मिनिस्टर हिंदुस्तान आया हुआ है और वो कहता है कि मुझे फ़ख्र है अपने हिंदू होने पर, मुझे फ़ख्र है अपने हिंदुस्तानी होने पर। आप मुझे बताएं कि उनके लिए कितना प्राउड का मोमेंट है। अभी यहाँ पर हमारे कोई भी बाहर जाता तो हमारे इमेज किस तरह की है बाहर की, क्या हमारी इमेज इतनी ज़्यादा अच्छी है pakistan को लेकर के हम फ़ख्र से बताएं कि we are Pakistanis, we are a Muslims, क्या हम बता सकते हैं दुनिया में?
सर हम बता सकते हैं अभी फ़िलहाल तो फ्रांस में भी बैन लग गया इस पे हिजाब पर, और मुसलमानों पे जो मुस्लिम्स हैं उन पे काफ़ी सैंक्शन लग रहे हैं।
क्यों लग रहे हैं? क्या हमारी गलती है या फिर हम पर अ, साजिश कर रही है दुनिया?
सर ये इसी वजह से हो रहा है कि वो लोग यही वो लोग यही समझते हैं कि Islam is a terrorist religion.
सामने देखना, सामने। अच्छा,
जी ये जो नाइन इलेवन के बाद जो इस्लाम है, इस्लाम को उन्होंने बहुत बुरी तरह बुरा उन्होंने चेहरा दिया हुआ है दुनिया के अंदर। जैसे ये स्वीडन के अंदर बेहुरमतियाँ हो रही हैं, पहले फ्रांस में हुई हैं, दूसरे मुल्कों में हुई हैं, तो ये चीज़ें जो हो रही हैं ये हमारे लिए मतलब वर्ल्ड वाइड जो है ये बेहतर नहीं है हमारे लिए।
तो हमारा इमेज वाकई में ही हम टेररिस्ट हैं या हमारा इमेज इस तरह से शो किया गया? नाइन इलेवन के वाकया जो आपने बात की, तो क्या लगता है कि वो वाकया सही था जो हुआ या नहीं होना चाहिए था?
सर वो वाक़या जो है ये मुसलमानों ने जो जंगें की थी अंग्रेज़ों के साथ, उनका ये इंतकाम ले रहे हैं। जो स्पेन में और फ्रांस में जो सलाहुद्दीन अयूबी और इन्होंने हमले किए थे उस उस दौर में, तो ये उनका कोई इंतकाम ले रहे हैं,
सामने देख। अच्छा, मतलब बदला ले रहे हैं वो अभी हमसे।
बदला ले रहे हैं जी।
आपको नहीं लगता कि नाइन इलेवन जो हुआ वो उसके पीछे उसामा बिन लादेन के सुराखात मिले, जो उन्होंने कहा कि प्रूफ मिले कि उसामा बिन लादेन इसमें ऐड था, मतलब कि इसमें हिस्सेदार था, जो भी काम किया उसामा बिन लादेन मास्टरमाइंड था। क्या लगता है कि आपको क्या था वाकई में या साजिश थी?
सर ये उसामा बिन लादेन कोई मुलव्वस नहीं था, ये सारी जी बुश बुश एडमिनिस्ट्रेशन जो है, जो गैंग थी अमेरिका की न्यूयॉर्क की, यही मुलव्वस थी ताकि अफ़गानिस्तान और इराक़ के तेल पे और उनके असासों पे कब्ज़ा कर सके।
सही ऊपर आते हैं, g20 की मीटिंग जो हो रही है भारत में, ये भारत के लिए इमेज के लिए कितना ज़रूरी है और दुनिया के अंदर उनकी इमेज कैसी जाएगी इस g20 की मीटिंग के बाद?
सर आई थिंक ये दोबारा कोई मुसलमानों पे हमला करने की साजिश तैयार की जा रही है और जिसका नाम उन्होंने g20 समिट का दिया।
आपने कहा कि मुसलमानों पर हमला करने की बात आ रही है, तो उस, उसमें तो दस जो लीडर्स हैं वो मुसलमान को भी शामिल हैं, तो इसमें कौन सी बड़ी बात आ गई?
वो मुसलमान मुल्क भी बीच में ही होते हैं ना। जिस टाइम इन्होंने अफ़गानिस्तान इराक़ पे हमला किया था, उर्दन भी इनके साथ था, ईरान भी साथ था, लीबिया भी साथ था, तो इस तरह की चीज़ें हैं
थोड़ा थोड़ा इस तरफ के सामने देखें, थोड़ा इस तरफ देखें जी। आप मुझे एक बात बताएं कि सऊदी अरेबिया के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, उसके बाद दुबई के, उसके बाद इंडोनेशिया के, हर एक मुल्क के मुसलमान कंट्रीज उसके अंदर शामिल हैं, तो वो मुसलमानों के खिलाफ प्लानिंग कैसे कर सकते हैं?
जी। जी
क्या नहीं लगता कि आपको ये हमारी बहुत ही बचकाना किस्म की बातें हैं?
सर ये आप डॉक्टर शाहिद मसूद जो हैं, जो व्यूज़ ऑन न्यूज़ या ए आर वाई बोल चैनल, आजकल वो सी एन एन पे होते हैं, तो वो ये चीज़ें यही बता चुके हैं कि ये एक इस्लाम के ख़िलाफ़ जो है जंग करने जा रहे हैं और उसे साजिश करने जा रहे हैं।
आपको नहीं लगता कि तरफ अब मुझे एक जनरल बात बताएं, दुनिया के अंदर सबसे दूसरा बड़ा मज़हब, तेज़ी से फैलने वाला मज़हब भी इस्लाम है, और हम भी इस चीज़ को लेकर अनसिक्योर हैं कि भाई दुनिया साजिश कर रही है।
इस्लाम है जी। और सर इसीलिए तो ये डरते हैं ना, क्योंकि मज़हब फेंकने जो फैलने वाला दुनिया में ये इस्लाम है, आप पिछले साल की you UN की रिपोर्ट उठा के देख लें, उसमें तकरीबन सेवेंटी थाउजेंड गोरा जो है वो मुसलमान हुआ। यानी जी ये अच्छी बात है
तो बहुत अच्छी बात है ना। फिर तो अगर साजिश करते तो क्या लगता है कि वो मुसलमान होते?
सर। ये जो मज़हब इस्लाम है इससे इनको ख़तरा है, ये फैलता चला जा रहा है और इसी चीज़ से इनको ख़तरा है।
अच्छा, मतलब आपको सबको लग रहा है कि ये जो उनसे इस्लाम ज़्यादा फैल रहा है इस वजह से।
जी
अच्छा, तो pakistan डेवलपमेंट की तरफ क्यों नहीं जा रहा?
सर, डेवलपमेंट के लिए तरफ इंशाल्लाह जाएगा और गामज़न है। पहले से अब लोग कहते हैं कि pakistan में तरक्की नहीं हुई, माशाल्लाह काफ़ी तरक्की हुई है। पहले किसी मोहल्ले में एक गाड़ी आती थी, आज से तीस साल पहले तो लोग देखते थे, तो आज आप सड़कों पे देख रहे हैं नई गाड़ियाँ घूम रही हैं चार चार करोड़ की।
बिल्कुल सही।
आखिर लोगों के पास इतने वसाइल और इतना पैसा और इतने कारोबार हैं तो ये सब कुछ हो रहा है।
क्या हिंदुस्तान के साथ हालात बेहतर कर लेने चाहिए अभी हमें?
सर हमें पहले मसला कश्मीर जो है वो हल करना चाहिए, उसके बाद हमें हिंदुस्तान से बात करनी चाहिए। जितने तक मसला कश्मीर हल ना हो हम india के साथ कोई बात नहीं कर
छिहत्तर सालों से हल नहीं हुआ तो अभी हो जाएगा आगे?
इंशाल्लाह अगर कोई बेहतर हुकूमत आई तो इंशाल्लाह हो जाएगी जी।
अच्छा, तो क्या समझते हैं आपके जो g20 का समिट हो गया अभी कंप्लीट हो गया, india तो सुपर लीडर बन गया, यहाँ पर हम कह रहे हैं कि भाई वो इस्लाम के अगेंस्ट उन्होंने बना लिया या जो भी हमने कर लिया, हमारी अपनी माइंड थिंकिंग है, हमारा अपना दिमाग है, लेकिन इस टाइम india सुपर पावर बनने की जंग लड़ रहा है और सुपर पावर है या नहीं है इसमें परेशान है कि वो है या नहीं है, और हम यहाँ पर ये परेशान है आज ही को रोटी खानी है कल की मिलेगी या नहीं मिलेगी। कितना डिफरेंस आ गया हमें, हिंदुस्तान कैसे तरक्की कर गया दुनिया में?
सर हिंदुस्तान जो है वो बेशक तरक्की कर गया, लेकिन pakistan भी पीछे नहीं है। pakistan भी इस वक्त न्यूक्लियर पावर है और न्यूक्लियर स्टेट है, और उससे यही होता है कि हमारे
अच्छा, उससे क्या होता है? न्यूक्लियर से रोटी खा सकते हैं जो गरीब यहाँ पर रोटी नहीं मिल रही? आपको खुद जॉब मिली हुई है, आप जॉब कर रहे हो
सर वो नहीं जी नहीं, मैं इस टाइम जॉबलेस हूँ।
तो आप मुझे बताएं न्यूक्लियर न्यूक्लियर खा के गुजारा हो सकता है? यहाँ पर तो जॉब की ज़रूरत पड़ेगी ना, मईशत की ज़रूरत पड़ेगी।
बिल्कुल जी बिल्कुल।
तो अब हमें मारने धाड़ने वाली चीज़ों से बाहर आकर इकोनॉमी की तरफ, मुल्क की तरफ ध्यान देना चाहिए।
ये सर निगरान हुकूमत के बाद जो इलेक्शन होंगे इंशाल्लाह उसमें पता चल जाएगा। अगर कोई बेहतर हुकूमत आती है तो हो सकता मुल्क के हालात पहले से बेहतर हो जाएं।
हालात इस तरह बेहतर होंगे कि आपने जो पड़ोसियों के साथ, आप मुझे बताएं चाइना के अलावा हमारे कौन से पड़ोसी के साथ हालात बेहतर हैं?
हमारे माशाअल्लाह अफ़गानिस्तान के साथ बड़े बेहतर हालात हैं, ईरान के साथ बेहतर बरादराना बरादराना हालात हैं।
बेहतर हैं, बेहतर हालात हैं, बेहतर हैं हालात।
सर हालात बेहतर ही हैं तो रोज़ उनके फॉरेन मिनिस्टर आ रहे हैं और हमारे जा रहे हैं। और
ओ भाई साहब मेरी बात सुने, अफगानिस्तान और हमारे बॉर्डर के अंदर जंग लगी हुई है इस टाइम।
जी
इस टाइम वो तालिबान आके हमारे फौजियों पर गोलियां चला रहे हैं, आप कह रहे हैं कि हालात बहुत बेहतर हैं।
जी बस इंशाल्लाह बेहतर हो।
अफगानी अफ, अफगानी कहते हैं कि pakistani को pakistani को गोली मारो पकड़ के, तो हालात बेहतर हैं इसे?
बिल्कुल ये जी बस दुआ करेंगे बेहतर हो जाएं।
हालात बेहतर करने की ज़रूरत है। आप india के साथ भी हालात बेहतर करें, अफगानिस्तान के साथ भी करें, बांग्लादेश के साथ भी बेहतर करें, करने चाहिए या नहीं?
बांग्लादेश के साथ भी करने चाहिए जी।
तो आप तो कह रहे हैं कि हमारे हालात पहले ही बेहतर हैं सबसे।
बेहतर जो है हालात जो हैं वो बेहतर, अब कोई हुकूमत आएगी तो वो बेहतर करेगी। अब हम तो आवाम तो नहीं कर सकते।
हमें थोड़ा education हासिल करने की ज़रूरत है, हमें नफ़रतों को ख़त्म करने की ज़रूरत है।
नफ़रतों को ख़त्म करने की ज़रूरत
जो नफ़रतों हमारे दिलों के दिमाग के अंदर हिंदुस्तान के रिलेटेड किसी भी मुल्क के रिलेटेड हैं, अफ़गानिस्तान बांग्लादेश के रिलेटेड किसी भी मुल्क के रिलेटेड हैं, तो उसको ख़त्म करने की ज़रूरत है।
जी। बिल्कुल।
पीस, भाईचारा, ये नफ़रतों की वजह से आज हम ये हालात में हैं।
जी।
भाईचारा पैदा करने की ज़रूरत है भाई। जब तक भाईचारा पैदा नहीं करेंगे तो हम तरक्की कर सकते हैं या नहीं, आप बताएं।
सर पहले हम अपने जो मुल्क के अंदर हैं वो हालात जो हैं वो बेहतर होंगे तो फिर हम इंटरनेशनली हालात बेहतर होंगे ना। अभी मुल्क के अंदर ही बड़े आपके सामने मसाइल हैं, कोई कभी कोई आ रहा है, कभी कोई आ रहा है, कभी कुछ हो रहा है, कभी कोई खा के लूट के जा रहा है। नवाज शरीफ वो भगोड़ा बाहर बैठा हुआ है, इमरान खान जेल में पड़ा हुआ है, कोई समझ नहीं आ रही।
सही हो गया, बहुत शुक्रिया। गाइस हम खुद कंफ्यूज हैं यहाँ पर कि हमने बात क्या करनी है, क्या सोच रहे हैं, हम क्या करना चाह रहे हैं, ये भी नहीं पता हमें। हमने रिलेशंस क्या बेहतर करने हैं पड़ोसियों के साथ या रिलेशन क्या बेहतर करने हैं वर्ल्ड वाइड के अदर कंट्रीज़ के साथ। यहाँ पर हमें रोटी की जंग में पड़े हुए हैं, यहाँ पर हम।